जहां एक ओर सोर्य ग्रहन के दिन अन्य मंदिरों के कपाट बंद कर दिये जाते हैं वहीं दूसरी ओर प्रसिद शक्ति पीठ ज्वाला जी मा का मंदिर वीरवार को सोर्य ग्रहन के दिन भी पूरा दिन भक्तों के लिए खुला रहा सूरे ग्रहन के दिन काफी संख्य में शद्धालू माजवाला के दर्षणों के लिए पोँचे और सभी ने अपने घर परिवार की सुख समरीथी की कामना मा से की प्रसिद्ध शक्तीपीठ माजवाला जी में सूरे ग्रहन के दिन भी मंदिरों के कपाट खुले रहे मंदिर के पुजारी अविनेंद्र ने बताया कि सुभा आठ बचकर 18 मिनट से ग्रहन लग गया था उन्होंने कहा कि साल 2019 के इस अंतिम सूर्य ग्रहन के दिन ज्वालाजी मंदिर में भक्तों ने पूजा अर्चना कर मा ज्वाला का आशिरवाद प्राप्त किया उन्होंने कहा कि ग्रहन के दिन अन्य मंदिरों के कपाट बंद कर दिये जाते हैं लेकिन ज्वालाजी में स्थित विश्व प्रसित शक्तिपीट एक ऐसा मंदिर है जहां ग्रहन होने पर भी मंदिर मा के भक्तों के लिए खुला रहता है और भक्त यहां मा के दर्शन कर सुख सम्रिधी की कामना करते हैं वहीं यहां पर घरों व बजारों की दुकानों से लाया गया प्रसाद भी चढ़ाया जाता है पुजारी ने कहा कि अगनी के समक्ष सभी वस्तुएं पवित्र हो जाती है और माजवाला के मंदिर में जियोती रूप में माजवाला स्वयम विद्व काम रहती है इसे के चलते ग्रहन में भी ज्वाला जी मंदिर भक्तों के लिए खुला रहता है अज हमारे दो हजार उनी का लास्ट सूर्य ग्रहन हो रहा है और बड़ा ही पवित्तर समीत हा गया है हमारी हिंदु सवस्कृति में इसमें किया हुआ जब तब यग्य पूजा बाट जो है वह सहस्तर बोटी को नफाद देता है और हमारे भारत में हमारी हिंदी स्वस्कृति में किरहन के समय सभी मंदरों को पटबंग कर दिए जाते हैं लेकिन केवल शक्ति पीट में और वह भी जौला जी मैया में यहां जो जौला में मुकी मैया जोती रूमी प्रा सिटी चैनल के लिए जौला जी से पंकर शर्मा की रिपोर्ट